तो गाई सबसे पहले हम एपरिल के बाद जितने भी मंज से उनके बारे में देखेंगे तो सबसे पहले आपने याद रखना है हमें सबसे पहले तीन मंज सब्ट्रेक्ट करने उसके बाद हमने seven days एड़ करने और last में हमने one year एड़ करने तो गैज चले अब example देख लेते हैं पहला होगा मारे पास अगर किसी का LMP December 3rd 2021 है December 3rd 2021 तो गैज अब देखते हैं कि हम इसे कैसे calculate कर सकते हैं तो सबसे पहले हम देखेंगे month, day and year अब गैज डिसेंबर हमारा 12th month होगा 3rd day and 2021 अब हम यहां से 3 month subtract करेंगे plus 7 days and plus 1 year तो हमारे पास EDD calculate करके आएगी 9 month 10 day and 2022 तो गैज यहां पर EDD हमारे पास आएगी 10th September 2022 10th September 2022 तो गैज अब दूसरा example देख लेते हैं अगर किसी का LMP November 28, 2021 है तो उसका कैसे निकालेंगे November 28, 2021 तो गैज अब इसका भी देख लेते हैं तो November हमारा 11th month होगा 28 day and 2021 तो गैज उसी तरह हम यहां पर 3 month subtract plus 7 days and plus 1 year तो यहां पर हमारे पास आएगा 8th month 35 days and 2022 तो गैज यहां पर हम इसको तोड़ेंगे क्योंकि हमारे पास 35 day नहीं होगे तो 30 day plus 5 day तो यहां से हमारे पास आएगा 1 month plus 5 day अब 1 month को हम यहां पर जोड़ेंगे तो हमारे पास आएगा 9 month 5 day and 2022 तो गैज यहां से हमारे पास EDD calculate होके आएगी 5th September 2022 5th September 2022 तो गैज तीसे example देख लेते हैं अब हम देखेंगे January, February and March के लिए जिसका LMP January, February and March के लिए होगा तो गैज यहां हमारे पास 12th month होगा अब हमने स्पोर्ज करना ही हमारे पास 13, 14 and 15 month होगा तो गैज अब इन 3 months के लिए देख लेते हैं तो अगर किसी का LMP हमारे पास January 3rd, 2021 है January 3rd, 2021 है तो हम इसे कैसे calculate करेंगे तो गैज यहां पर month हम लेंगे 13 क्योंकि हमने यहां पर बोला है कि 13, 14 and 15 लेना है तो यहां पर हमारे पास आएगा 13, 3 and 20, 21 minus 3 plus 7 गैज यहां पर हमने यह एड़ नहीं करना है क्योंकि हमने पहले कर दिया है तो यहां पर 10th month, 10th day and 20, 21 तो यहां पर हमारे पास ED calculate होके आएगी 10th October 2021 2021 तो गैज I hope आपको पसंद आया होगा तो प्लीज लाइक कर देना थेंक यू